तो क्या विपक्ष के I.N.D.I.A गठबंधन के साथियों के बीच बातचीत का तालमेल खत्म हो गया है या बातचीत शुरू ही नहीं हुई है? ये सवाल इसलिए उठता है क्योंकि 19 दिसंबर को जब तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव नतीजों के बाद एक बौखलाए हुए दुखी विपक्ष की बैठक शुरू हुई तो उसमें यह फैसला लिया गया था कि 31 दिसंबर तक सीट शेयरिंग का मामला फाइनल कर लिया जाएगा, यानी 31 दिसंबर तक ये तय कर लिया जाएगा कि गठबंधन का कौन साथी किस राज्य में कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा। लेकिन 31 दिसंबर भी बीत गया, नया साल भी आ गया, गठबंधन के साथियों के बीच चर्चा शुरू होने का नाम ही नहीं ले रही है। आम आदमी पार्टी हो जिसे बंगाल, जिसे Delhi और Punjab में गठबंधन करना है Congress के साथ, या फिर तृणमूल Congress हो जिसे पश्चिम बंगाल में गठबंधन करना हो, समाजवादी पार्टी हो जिसे Uttar Pradesh में गठबंधन करना है Congress के साथ, ऐसे तमाम राजनीतिक दल हैं जो इंतजार कर रहे हैं कि Congress के नुमाइंदे उनसे बातचीत करें और सीट शेयरिंग पर अंतिम मोहर लगाएं। विपक्ष के गठबंधन के कई नेताओं के दिलों में इस बात को लेकर खासी टीस है कि पहले ही Congress नेतृत्व विधानसभा चुनाव के कारण जो सीट शेयरिंग का मुद्दा है और जो बाकी चीजें हैं उन पर काफी देर कर चुका है और अब ये समय लगातार बीतता जा रहा है। एक और जो बड़ी चिंता की बात है विपक्ष के नेताओं के दिलों में, उनका ये मानना है कि जो सत्ताधारी बीजेपी गठबंधन है वो अपने चुनाव के प्रचार प्रसार में बहुत तेजी से जुट गई है, उसका प्रचार तेजी से आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। तमाम योजनाएं पार्टी के स्तर पर, गठबंधन के स्तर पर हो रही हैं, जिसका फायदा उन्हें चुनाव में मिलेगा। वहीं विपक्ष के नेता जो पहले से ही राज्य विधानसभा चुनाव की हार से मायूस हैं, वो अभी तक बातचीत भी शुरू नहीं कर पा रहे हैं। दरअसल सबसे बड़े सबसे बड़ी दिक्कत जो गठबंधन विपक्ष के गठबंधन में है वो पश्चिम बंगाल, Punjab, Delhi, Uttar Pradesh इन राज्यों में है। ममता बनर्जी एक दो से ज़्यादा दो से ज़्यादा सीट देने को तैयार नहीं है उत्तर बंगाल, पश्चिम बंगाल में। इसके अलावा Punjab में और Delhi में आम आदमी पार्टी को लगता है कि वो सत्ताधारी दल है तो दोनों राज्यों में उसको ज़्यादा सीट पर चुनाव लड़ना चाहिए। Punjab की तेरह सीट है, एक एक उसमें अगर चंडीगढ़ की जोड़ ली जाए तो चौदह सीट है। चौदह में से कौन ज़्यादा सीटों पर लड़ेगा, कौन कम सीटों पर लड़ेगा, इस पर चर्चा होनी है, अभी चर्चा भी शुरू नहीं हुई है। इसी तरह Delhi में सात लोकसभा सीटें हैं, सातों पिछली बार बीजेपी जीती थी, गठबंधन की अब बात की जा रही है, लेकिन Delhi में Congress ज़्यादा सीट चाहती है बनिस्बत की आम आदमी पार्टी के। आम आदमी पार्टी का कहना है कि वो उसने Delhi में Congress का सुपड़ा साफ किया था, पूरी तरीके से Congress शून्य के करीब है और इस स्थिति में वो अगर ज़्यादा सीटों की मांग करेगी तो गठबंधन में बात कैसे हो पाएगी। हालांकि बातचीत और चर्चा तो तब शुरू होगी जब एक टेबल पर लोग आएंगे। अभी तक जो हमें जानकारी मिल रही है सूत्रों के मुताबिक, ना तो आम आदमी पार्टी से, ना तृणमूल Congress से, ना समाजवादी पार्टी से किसी भी तरह की बातचीत शुरू हुई है। Uttar Pradesh में गठबंधन की बुरी स्थिति है क्योंकि अखिलेश यादव भी वहां पर Congress को ज़्यादा सीट देने को तैयार नहीं है, लेकिन Congress के नेता जो राज्य स्तर के नेता हैं वो लगातार बयानबाजी कर रहे हैं और राज्य स्तर के नेताओं की हर स्टेट में ये दिक्कत है। चाहे आप Punjab में देखिए, Punjab में Congress और आम आदमी पार्टी के नेताओं के रोज एक दूसरे के खिलाफ बयान सामने आते हैं, जिसमें ये टीस दिखाई भी दे रही है। लेकिन इन सभी राज्यों की जो राज्य स्तर की टीम है उनको भी ये मालूम है कि फैसला केंद्रीय स्तर पर होगा। दोनों पार्टियों के नेताओं को ये लगता है कि फैसला केंद्रीय स्तर पर होगा, लेकिन केंद्रीय स्तर पर कोई बातचीत आगे नहीं बढ़ रही है। Congress की तरफ से ये जरूर कहा जा रहा है कि अगले दो तीन दिनों में जो Congress की सीट शेयरिंग कमेटी थी वो आपस में बातचीत कर रही थी, अपने भीतर बातचीत कर रही थी पार्टी के नेताओं से, और अब वो पार्टी अध्यक्ष खड़गे से बात करेंगे। उसके बाद अगले दो तीन दिनों में बाकी जो नेता हैं दूसरे दलों के, उनके नेताओं से बातचीत की जाएगी। लेकिन जो छोटे दल हैं, चाहे वो आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बन गई हो, लेकिन उसका उसे पता है कि सीमित विकल्प है उसके पास सीटों पर लड़ने का। Punjab, Delhi, गुजरात की एक सीट पर वो चुनाव लड़ना चाहती है, इसके अलावा गोवा की एक सीट पर चुनाव लड़ना चाहती है, तो उसका बहुत सीमित दायरा है जहां पर उसे चुनाव लड़ना है। पश्चिम बंगाल, ममता बनर्जी को पता है कि वो तृणमूल Congress जो है वो केवल बंगाल में ही चुनाव लड़ पाएगी। अखिलेश यादव Uttar Pradesh में ही चुनाव लड़ पाएंगे, तो वो अपने सूबे में ज़्यादा से ज़्यादा ताकत के साथ लड़ना चाहते हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही कि क्या Congress एक बड़ा दिल दिखा पाएगी। अब ये सवाल इसलिए भी मौजूद हो गया है क्योंकि अभी तक किसी तरह की कोई बातचीत किसी भी दल में शुरू नहीं हुई है, किसी भी दल में बातचीत शुरू नहीं हुई है। और हर छोटे दल, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, तृणमूल Congress हो, समाजवादी पार्टी हो, इन सभी नेताओं को, यहाँ तक कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को, इन तमाम नेताओं को ये लगने लगा है, अब इनके करीबी नेताओं को ये लगने लगा है कि बात धीरे-धीरे बहुत देर होती जा रही है और जब तक सीट शेयरिंग का मुद्दा आएगा तब तक Congress, बीजेपी प्रचार और प्रसार के मामले में उनसे बहुत आगे निकल चुकी होगी।